Merton's theory of anomie. ये थ्योरी Criminology की दूसरी थ्योरीज की तरह Criminology के बेसिक क्वेश्चन को आंसर करने की कोशिश करती है और वो बेसिक क्वेश्चन है why do people commit crime. ये थ्योरी Robert King Merton, जो एक अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट था, ने 1938 में पेश की थी। इस थ्योरी के मुताबिक हमारे मॉडर्न कल्चर के दो एलिमेंट्स ऐसे हैं जो जब इंटरेक्ट करते हैं तो society में एनोमिक कंडीशंस प्रिवेल करने लगती हैं और इन कंडीशंस में ऐसे लोग जिन्हें लगता है कि वो फेलियर हैं या फिर वो वाकई फेलियर होते हैं तो वो क्राइम की तरफ माइल होते हैं और वो क्राइम कमिट करते हैं। वो कल्चरल एलिमेंट्स जो society में एनोमिक कंडीशंस क्रिएट करने की वजह बनते हैं वो मुंदरजा ज़ैल हैं। पहला एलिमेंट है culturally defined goals, जिन्हें Positively Valued goal भी कहा जाता है, जैसे wealth, हाई पेइंग जॉब और Power. यानी लोग चाहते हैं कि लोगों के पास Power हो, हाई पेइंग जॉब हो और wealth हो। और दूसरा एलिमेंट है socially approved means for obtaining positively valued goal. इनकी एग्जांपल है wealth और education. अगर हमारे पास education है और wealth है तो हम ये Positively Valued goal हासिल कर सकते हैं। Merton कहता है कि हर शख्स Positively Valued goals अचीव करना चाहता है। हर कोई चाहता है कि उसके पास wealth हो, हाई पेइंग जॉब हो और Power हो। दूसरे अल्फाज में positively valued goals modern society का हर शख्स शेयर करता है। इसके बरअक्स socially approved means to achieve these goals, यानी wealth और education society में stratified हैं। Stratified का मतलब यह है कि education और wealth सिर्फ society की अपर क्लास के हाथ में ही है। Merton कहता है जब हर कोई Positively Valued goals अचीव करना चाहता है लेकिन उनको अचीव वही कर सकते हैं जिनके पास wealth या education है, तो ऐसे लोग जिनके पास wealth और education नहीं है उनमें स्ट्रेन पैदा होती है। स्ट्रेन एक तरह की एंग्जाइटी है जो उन लोगों को बेचैन कर देती है। इस स्ट्रेन को कम करने के लिए वो लोग मुख्तलिफ बिहेवियर्स अपनाते हैं और उन बिहेवियर में से एक बिहेवियर है क्राइम। Merton कहता है कि एक एनोमिक society में Positively Valued goals और socially approved means to achieve these positively valued goal, इसके हिसाब से लोगों की पांच कैटेगरीज होती हैं। फर्स्ट कैटेगरी के लोगों को कन्फॉर्मिस्ट कहा जाता है। कन्फॉर्मिस्ट ऐसे लोगों को कहा जाता है जो Positively Valued goals हासिल करना चाहते हैं और उनके पास उन गोल्स को हासिल करने के लिए Socially approved means यानी education या फिर wealth मौजूद है। यानी जो कन्फॉर्मिस्ट हैं वो आराम से कामयाब हो जाते हैं और आरामदेह जिंदगी गुजारते हैं। किसी भी society में कन्फॉर्मिस्ट लोग अपर क्लास के लोगों को कहा जाता है, यानी ज्यादातर कन्फॉर्मिस्ट अपर क्लास के लोग होते हैं या फिर मिडिल अपर क्लास। दूसरी कैटेगरी के लोगों को रिचुअलिस्ट कहा जाता है। ये लोग Positively Valued goals के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करते, बल्कि रूटीन की स्किल सीख लेते हैं और अपनी नीड्स पूरी करने के लिए इतने पैसे कमा लेते हैं। इस कैटेगरी में टीचर्स और इस तरह के दूसरे प्रोफेशन आते हैं जो मतलब अपने प्रोफेशन की हाइट पर नहीं जाना चाहते, बल्कि वो रूटीन की एक्टिविटीज सीखते हैं और आराम से अपनी ज़िंदगी गुजार लेते हैं।
और तीसरी कैटेगरी के लोगों को इनोवेटर्स कहा जाता है। ये ऐसे लोग हैं जो Positively Valued goal achieve करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास Socially approved means मौजूद नहीं होते। इसलिए ये लोग Positively Valued goal हासिल करने के लिए यूनिक और अनकन्वेंशनल मींस अडॉप्ट करते हैं, जो लीगल भी हो सकते हैं और इलीगल भी हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल, वो लोग जो न्यू न्यू बिजनेस आइडियाज लेकर आते हैं और मार्केट में छा जाते हैं, इनोवेटिव लोग कहलाते हैं। उनका wealth और Power हासिल करने का तरीका अनकन्वेंशनल है, बट वो लीगल है। इसी तरह कुछ लोग ड्रग सेल करके, बैंक लूट कर या फिर हैकिंग वगैरह करके दौलत हासिल करते हैं। इनका तरीका अनकन्वेंशनल भी है और इलीगल भी है। Merton की थ्योरी के मुताबिक एक एनोमिक society में लोगों की फोर्थ कैटेगरी को रिबल्स कहा जाता है। रिबल्स ऐसे लोग हैं जो ना तो Positively Valued goal को एक्सेप्ट करते हैं और ना ही Socially approved means को एक्सेप्ट करते हैं। वो अपने गोल्स खुद सेट करते हैं और उनको अचीव करने के लिए अपने खुद के मीन्स बनाते हैं। ये वो लोग हैं जो society में रेडिकल चेंज चाहते हैं, जो नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। ये काम करते वक्त ये लोग ऐसे काम भी कर सकते हैं जो आम society के लिए क्राइम हो, लेकिन इनके लिए वो क्राइम नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल, एक कम्युनिस्ट रेवोल्यूशनरी के लिए ये सही काम होगा कि वो सब कैपिटलिस्ट से उनका कैपिटल यानी पैसा छीन कर आम लोगों में तकसीम कर दे। लेकिन एक कैपिटलिस्ट स्टेट या एक कैपिटलिस्ट स्टेट में रहने वाला एक आम आदमी, उसके लिए ये एक क्राइम है। Merton के मुताबिक एक एनोमिक society में रहने वाले लोगों की फिफ्थ कैटेगरी को रिट्रीटिस्ट कहा जाता है। ये लोग ना तो Positively Valued goal हासिल करना चाहते हैं और ना ही रिचुअलिस्ट की तरह रूटीन की स्किल सीखकर अपनी ज़िंदगी अपने दम पर गुजारना चाहते हैं। ये लोग एक्चुअली स्ट्रेन से इतने मुतासर और बेबस हो चुके होते हैं कि ना तो ये Positively Valued goal लीगल तरीके से हासिल कर सकते हैं और ना ही इलीगल तरीके से। Merton इन लोगों के बारे में कहता है कि ये society में मौजूद तो होते हैं, बट ये किसी भी तरह से society का हिस्सा नहीं होते। ये लोग दूसरे लोगों पे डिपेंड करते हैं, उनकी कमाई पे डिपेंड करते हैं। किसी ने कुछ दे दिया तो खा लिया, ठीक है, जहाँ पे इनका दिल करेगा ये रह रहेंगे। मतलब इनकी खुद खुद की अपनी कोई लाइफ नहीं होती, कोई इनकी स्ट्रगल नहीं होती, कोई इनका गोल नहीं होता। आप अगर पाकिस्तानी society में हैं तो आपको इस तरह के कई लोग मिलेंगे, हर एक फैमिली में एक या दो बंदे इस तरह के ज़रूर होते हैं। एक एनोमिक society के लोगों को पांच कैटेगरीज में डिवाइड करने के बाद Merton कहता है कि ज़्यादातर क्राइम इनोवेटर्स या फिर रिबल्स कमिट करते हैं। इनोवेटर्स ऐसे करते हैं, उनको Positively Valued goal चाहिए, ठीक है, बट उनके पास Socially approved means मौजूद नहीं है, यानी ना तो उनके पास कोई खास education है और ना ही उनके पास ऑलरेडी wealth है। अब वो ऐसा करते हैं कि कोई अनकन्वेंशनल मीन अपनाते हैं जिससे वो wealth अकोमुलेट कर सकें। तो या तो वो कोई इनोवेशन करेंगे तो उस केस में वो लीगल है, उसमें वो क्राइम कमिट नहीं करेंगे। बस दूसरा तरीका यह है कि वो ऐसी कोई ट्रिक सीखेंगे जिससे वो क्राइम करेंगे। फॉर एग्जांपल, उन्होंने बैंक लूट लिया, ठीक है, या फिर हैकिंग करके किसी कंपनी का पैसा लूट लिया। इसी तरह के और बड़े बड़े वो क्राइम करते हैं जिनको हम अक्सर वाइट कॉलर क्राइम कहते हैं, ठीक है। और जो रिबल्स होते हैं, रिबल जो है वो society के बिल्कुल अपोजिट चल रहे होते हैं, यानी society जिन चीज़ों को वैल्यू करती है वो उनको नहीं मानते, ठीक है, और वो अपने गोल्स रखते हैं और उनको हासिल करने की दौड़ में वो कई क्राइम कमिट कर देते हैं। तो इस वजह से Merton के मुताबिक इनोवेटर्स और रिबल, ये दो कैटेगरीज के लोग जो हैं ये ज़्यादातर क्राइम कमिट करते हैं। चलिए अब Merton Theory of Anomie को समराइज करते हैं। Merton कहता है कि society में हर शख्स कामयाब होना चाहता है, लेकिन modern society की स्ट्रक्चर ऐसी है कि wealth सिर्फ चंद लोगों के हाथों में जमा हो चुकी है, जिसकी वजह से सिर्फ वही लोग कामयाब हो सकते हैं जिनके पास दौलत है या फिर उनके पास अच्छी तालीम है। अब तालीम के लिए भी, अच्छी तालीम के लिए आपके पास दौलत होनी चाहिए, यानी जिसके पास पैसा है वही कामयाब होगा। अब जो दूसरे लोग हैं उनके पास पैसा नहीं है और education भी नहीं है, तो उनके कामयाब होने के चांसेस तकरीबन ज़ीरो हैं। इस वजह से वो लोग क्या करते हैं, क्राइम कमिट करते हैं। इसी वजह से इस थ्योरी को स्ट्रक्चरल थ्योरी कहा जाता है या फिर मैक्रो लेवल थ्योरी कहा जाता है। मैक्रो इसलिए कि society की स्ट्रक्चर की वजह से लोग क्राइम कमिट करते हैं।